Hello my dear student, welcome to you my YouTube channel. जो वीडियो हम आज आज आपको बताने जा रहे हैं, ये वीडियो आपकी जो मॉडल क्वेश्चन पेपर है ये, और इस मॉडल क्वेश्चन पेपर यानी कि यहाँ पर 21 और 22 सत्र का जो क्लास टेंथ सब्जेक्ट अंग्रेजी का मॉडल क्वेश्चन पेपर, तो इस मॉडल क्वेश्चन पेपर के कुछ ग्रामेटिकल चैप्टर हम इस वीडियो में सोल्व करने जा रहे हैं। तो आप यहाँ पर ग्रामेटिकल चैप्टर्स हैं, उन ग्रामेटिकल चैप्टर्स को समझ लेना, ताकि इससे रिलेटेड यदि एग्जाम में आपका क्वेश्चन बनता है या आप पूछा जाता है तो आप इजीली तरीके से उन क्वेश्चनों को सोल्व कर सकें। ठीक है, इस प्रकार से आपका ये प्रश्न आने वाले टाइमिंग में यानी कि प्रे बोर्ड या वार्षिक परीक्षा में इसी प्रकार का प्रश्न आप लोगों को बनेगा। ठीक है, उसका मॉडल पेपर है बच्चों ये। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आप फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि ग्रामर जो पार्ट है ये हमें सी सेक्शन में आता है। ठीक है, तो हम इसको इस वीडियो में सोल्व करेंगे। ओके, तो चलो देख लेते हैं। पहला जो प्रश्न है, पहला प्रश्न है आपका कि यहाँ पर fill in the blanks choosing the correct alternative given in the brackets any five, यानी कोई कोई पांच अपने को फिल इन द ब्लैंक्स करना होगा। ठीक है, तो पहला प्रश्न देख लीजिए। पहला प्रश्न है सी फिर रिक्त स्थान हर होमवर्क डेली, है ना, वह उसका होमवर्क रोजाना करती है, करती है, है ना, रोजाना होमवर्क करती है। तो बच्चों यहाँ देख लीजिए, अपना खुद भी आप जजमेंट लगा लीजिए। पहले तीन ऑप्शन यहाँ पर दे रखे हैं, do does did, भाई तीनों में से कौन सा ऑप्शन आएगा। ठीक है, पहले आप सोच लीजिए, उसके बाद में मैं आपको उसका आंसर बताता हूँ। ठीक है, सोच लिया, अब देख लीजिए बच्चों यहाँ पर इसमें पहले में जो है ना डज ऑप्शन आपका राइट रहेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि डज क्यों आएगा, है ना, तो डज इसलिए आता है कि हमारा जो प्रेजेंट इंडेफिनिट की यदि बात करते हैं हम, है ना, तो यह होमवर्क रोजाना करती है, है ना। पहली बात तो ये प्रेजेंट की बात हो रही है, नंबर वन। नंबर टू क्या हो रहा है कि यहाँ पर हम जब देखेंगे कि ये सब्जेक्ट यहाँ पर शी आया है, तो सी के साथ में हमेशा हमें ही शी इट और नेम के साथ में हमें एस ई एस या एस ई एस या आई एस जोड़ना पड़ता है। कौन से टेंस में? Present continuous, sorry present simple tense में, है ना। और आई वी यू दे यदि आता तो फिर ओनली हम डू का प्रयोग करते, इसलिए इस सेंटेंस में डज आएगा। ठीक है, दूसरा देख लीजिए, दूसरा जो है, दूसरा फिर आप सोच लीजिए भाई इसमें क्या ऑप्शन आएगा, मोहन डाइड मलेरिया। ठीक है, तीन ऑप्शन यहाँ पर इसमें भी दे रखे हैं, ऑफ, फ्रॉम या फॉर, तीनों में से कौन सा ऑप्शन आएगा आप पहले आप सोच लीजिए। ठीक है, ताकि आप ये जो यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स यदि इस प्रकार का आता है एग्जाम में तो आप कितने मार्क्स प्राप्त करते हैं। सोच लिया आपने आंसर, अब देख लीजिए। अब इसमें क्या हुआ बच्चों, इसमें ऑफ आंसर आएगा, ऑफ आएगा। ऑफ आंसर क्यों आ रहा है? क्योंकि जब भी कोई किसी भी व्यक्ति की मृत्यु यदि बीमारी से होती है, है ना, मोहन डाइड मलेरिया। मलेरिया क्या है? एक बीमारी है, कैंसर हो, कोई भी बीमारी। जब भी कोई व्यक्ति की बीमारी यदि मृत्यु यदि बीमारी से होती है तो वहाँ पर हमेशा हमेशा आप इस बात की गांठ बांध लें कि वहाँ पर हमेशा हमेशा आपको आप प्रपोजिशन वर्ड का ही प्रयोग करना है, ठीक है। इसका मतलब इस सेंटेंस में क्या आएगा? ऑफ आएगा। और फ्रॉम मतलब होता है इससे और फॉर होता है के लिए, ठीक है। से यहाँ पर ऑफ का अर्थ क्या निकल रहा है? से, यानी उसकी मृत्यु किससे हो गई? मलेरिया से हो गई, इसलिए इसमें ऑफ आंसर आएगा, ठीक है। चलो तीसरा ऑप्शन देख लीजिए, स्टूडेंट्स ओबे देयर टीचर्स. भाई छात्र शिक्षक छात्र छात्र ओबे देयर टीचर्स यानी कि उनकी आज्ञा का पालन करते हैं, है ना, तो पालन करते हैं या करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन दे रखे हैं, शुड, मस्ट या आउट, ठीक है। तो इसमें आप पहले तो आप सोच लीजिए, ठीक है, सोच लिया। अब इसके बाद में आंसर देख लीजिए, आंसर क्या आएगा इसमें बच्चों? शुड ऑप्शन आएगा। भाई आज्ञा का पालन करना चाहिए, भाई छात्रों को टीचर की आज्ञा का पालन करना चाहिए, इसलिए इसमें क्या आ जाएगा? शुड आ जाएगा। चलो देख लेते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ये तो आपको आई होप आप लोगों को याद ही होगा, आर्टिकल का प्रश्न है। Moon walks slowly and silently, भी चंद्रमा जो होता है बहुत ही शांत और चुपचाप चलता है, है ना। तो यहाँ आर्टिकल का प्रश्न है ए इन द क्या, ठीक है। तो इसमें कौन सा आर्टिकल आएगा? इसमें द आर्टिकल से आएगा। कौन सा आएगा? द आर्टिकल से आएगा। जब भी इस यूनिवर्सल में या ठीक है, तो वहाँ पर भी कोई एक एक व्यक्ति यदि एक व्यक्ति या वस्तु यदि आती है वहाँ पर, तो सिंपली वहाँ पर हमेशा द आर्टिकल्स का ही यूज होता है। और यदि आपने हमारा आर्टिकल का वीडियो नहीं देखा तो आप चैनल पर आर्टिकल का वीडियो देखें, आपको डेफिनेटली ये जो प्रॉब्लम्स है आर्टिकल के हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएंगे। ओके, चलो देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक फाइव। प्रश्न क्रमांक फाइव क्या है? श्याम इज देन सोहन. क्या आएगा आंसर? टालर आना चाहिए, टालेस्ट आना चाहिए, टाल आना चाहिए? क्या आना चाहिए भाई आपके हिसाब से? चलो सोच लीजिए, ठीक है, सोच लिया। अब देख लीजिए आंसर। इसमें आंसर क्या आएगा बच्चों? यहाँ पर इसमें इसमें टालर ऑप्शन आएगा। क्या आ जाएगा? टालर, यानी कि यहाँ पर आपका आंसर क्या बन जाएगा? टालर बन जाएगा। अच्छा, टालर क्यों आ रहा है? तो हम आपको बताना चाहेंगे कि ये जो सेंटेंस है, सेंटेंस में टाल, टालर और टालेस्ट तीन वर्ड दे रखे हैं और ये एडजेक्टिव वर्ड हैं। ये कौन से वर्ड हैं? एडजेक्टिव वर्ड है। और एडजेक्टिव मीन्स क्या होता है? एडजेक्टिव मीन्स होता है विशेषण। क्या होता है? विशेषण। अब ये विशेषण वर्ड है तीनों वर्ड, यानी कि टाल, टालर या टालेस्ट भी श्याम सोहन की तुलना भाई कैसा है? बड़ा है, है ना, लंबा है। तो यहाँ पर इसमें क्या आ जाएगा? अच्छा, दूसरी बात एक और ये भी है कि यहाँ पर देन आ रहा है इसमें, और देन का मतलब होता है हमेशा कंपेयर, कंपेयर करना, किसी भी दो व्यक्ति या वस्तु के बीच में क्या करना, कंपेयर करना। इसका मतलब यहाँ पर हम ये इसमें कौन सी डिग्री का यूज़ होगा? कंपेयर का यूज़ होगा। इसका मतलब इसमें आ जाएगा टालर। क्या आ जाएगा? टालर, ठीक है।
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, रीता इज सिटिंग. अब Rita is sitting Radha and Kavita. भाई रीता किन के बीच में बैठी है? राधा और कविता के बीच में बैठी है। रीता राधा और कविता के बीच में बैठी है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन दे रखे हैं। अमंग मीन्स होता है के बीच में, बिटवीन मीन्स भी के बीच में, और इन मीन्स होता है में, है ना, जो कि हमारे प्रपोजिशन वर्ड हैं ये भी। और इसमें से कोई एक ऑप्शन अपने को चुनना है, तो आप जजमेंट लगा लीजिए पहले तो। चलो अब हम बताते हैं। तो इसमें बच्चों यहाँ पर आपको बेटविन आंसर आएगा। अच्छा, अब आप सोच रहे होंगे कि बेटविन आंसर क्यों आ रहा है, तो समझ लीजिए बेटविन इसलिए आ रहा है कि Rita is sitting Radha and Kavita के बीच में बैठी है। तो अच्छा, जब जब भी कोई वन पर्सन या टू पर्सन की यदि बात होती है, वन पर्सन या टू पर्सन की बात होती है, तो वहाँ पर हमेशा हमेशा आपको बेटविन के बीच में के बीच में बेटविन का ही प्रयोग करना है। बट यदि आपको वन पर वन और two person then more than का यदि यूज़ होता है तो वहाँ पर आपको अमंग का यूज़ करना है। इसका मतलब इसमें कौन सा आंसर आएगा, इस सॉरी इसमें कौन सा आएगा, बट आएगा। यानी कि यदि यहाँ पर चिल्ड्रंस आता है या यदि एक या दो से कोई ज़्यादा व्यक्ति या वस्तु आती तो फिर हम वहाँ पर अमंग का प्रयोग करते। इसलिए इसका मतलब इसमें कौन सा आंसर आएगा, इसमें बेटवीन आएगा। ठीक है, चलो देख लेते हैं नेक्स्ट टू डायरेक्टेड के प्रश्न है। टू डायरेक्टेड एनी फाइव ही अपने को सोल्व करना है। पहले आप देख लीजिए, पहला प्रश्न है I do my homework, negative प्रश्न अपने को इसमें बनाना है। ठीक है, अब नेगेटिव प्रश्न यदि बनाना है इसमें तो पहले देख लीजिए कि किस टेंस का सेंटेंस है। जब तक आप सेंटेंस को कंफर्मेशन नहीं करेंगे तब तक you can not change in the sentence या सेंटेंस, है ना। देख लीजिए पहला sentence I do my homework, भाई मैं मैं अपना होमवर्क करता हूँ, है ना, या मेरा होमवर्क करता हूँ, नेगेटिव बनाना है। तो बच्चों यहाँ पर ये जो सेंटेंस है ये सेंटेंस प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। कौन से टेंस का है? प्रेजेंट इंडेफिनिट का। और प्रेजेंट इंडेफिनिट के सेंटेंस को यदि अपन नेगेटिव में यदि बनाते हैं तो आई के साथ में क्या यूज़ होता है? डू नॉट का यूज़ होता है। आई के साथ में डू नॉट, डू इसमें मेन वर्ब वही रहेगी। I do not my homework, my homework ये आपका पूरा आंसर बन जाएगा। हाँ, next question number two, question number two क्या है? चिल्ड्रन रीड बुक्स। अब चिल्ड्रन रीड बुक्स यानी कि दूसरा प्रश्न, चिल्ड्रन बच्चे पुस्तक पढ़ते हैं, तो इसको वॉइस में चेंज करना है। ठीक है, वॉइस में चेंज करने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा कि आपको सेंटेंस कन्फर्म करना पड़ेगा, उसके बाद में ही आप वॉइस में सेंटेंस को चेंज कर सकते हैं। अब पहला जो ये सेंटेंस किस टेंस का है, है ना। अब ये एक समझने वाली बात ये कि ये है कि यहाँ पर चिल्ड्रन आ रहा है, है ना। तो ये सेंटेंस यदि हम ये सेंटेंस कौन से टेंस का हो जाएगा, ये सेंटेंस आपका हो जाएगा पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है। अब पास्ट इंडेफिनिट टेंस के सेंटेंस को यदि पैसिव में चेंज करेंगे तो सबसे पहले तो हम ऑब्जेक्ट उठाएंगे। आपका ऑब्जेक्ट क्या है? बुक्स। बुक्स ले लिया। अब बुक्स के बाद में यदि आपने वॉइस के वीडियो नहीं देखे तो आप वॉइस के वीडियो भी देखें, आपको डेफिनेटली वॉइस से रिलेटेड सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। चैनल पर आपको मिल जाएगा। पहले तो क्या देखेंगे, बुक्स आया, अब इसको पास्ट इंडेफिनिट का उदाहरण है, तो उसके बाद में बुक्स के बाद में क्या लगाएंगे हम, आ, वाज लगाएंगे। क्या लगाएंगे, वाज। आ, मैं यहाँ इधर लिख देता हूँ, मैं भी क्या लिखा हमने पहले, बुक्स। अब बुक्स बहुवचन हो रहा है यानी कि पुस्तकें, और पुस्तक उसके साथ में क्या होगा, वेयर का यूज़ होगा, ठीक है, वेयर। यदि यहाँ पर बुक आती तो हम वाच लगाते। वेयर देखो, read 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 already past participle यानी कि थर्ड फॉर्म बाय चिल्ड्रन, यह हमारा पूरा आंसर बन जाएगा, by children. Books were read by children, ये आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Rohan is my friend, Rohan मेरा मित्र ही, sitting at the last bench, जो कि कहाँ पर बैठा हुआ है, लास्ट बेंच पर बैठा हुआ है। क्या करना है अपने को, रिलेटिव क्लास में सेंटेंस को चेंज करना है। तो ठीक है, देख लीजिए आप आंसर, पहले तो आप बनाकर देख लीजिए। अब देख लीजिए, जब भी कोई पर्सन की यदि बात होती है ना, तो यहाँ पर देखो रोहन क्या है, एक पर्सन है, और पर्सन के साथ में आपको हूँ, हुम और हुच का प्रयोग करना होता है, है ना, हूँ, हुम और हुच तीन का प्रयोग करना होता है। तो यहाँ पर क्या, सबसे पहले तो हम सब्जेक्ट उठाएंगे। अब सब्जेक्ट क्या है हमारा, सब्जेक्ट है हमारा रोहन, तो यहाँ हमने ले लिया रोहन, रोहन हमारा सब्जेक्ट हो गया। अब रोहन के बाद में रोहन हूँ, हूँ का प्रयोग करेंगे, Rohan who is my friend, Rohan who is my friend is sitting, is sitting at the last bench, at the last bench. एक बार फिर आंसर सुन लीजिए, Rohan who is sitting my friend is friend is sitting at the last bench. चलो, इट इज़ रेनिंग, वर्षा हो रही है, क्या करना है भाई, प्रेजेंट के परफेक्ट में चेंज करना है। किसके में, प्रेजेंट के परफेक्ट में चेंज करना है। अब पहले तो ये किस टेंस का उदाहरण, इट इज़ रेनिंग इज आया भैया, इसका मतलब ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का उदाहरण है। किस टेंस का, प्रेजेंट कंटिन्यूस का। और इस प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस को हम प्रेजेंट के परफेक्ट में यदि चेंज करते हैं तो आई वी यू दे के साथ में काय का प्रयोग होता है, हैव का यूज होता है, ठीक है। ही शी इट और नेम के साथ में किसका प्रयोग होता है, हिज का प्रयोग होता है। अब यहाँ पर क्या आया है आपका, इट आया है, इसका मतलब मैं क्या इट सब्जेक्ट के साथ में क्या लगाऊंगा, इट सब्जेक्ट के साथ में मैंने देखो इट सब्जेक्ट ले लिया, इट के साथ में हैज़ लगाऊंगा, ठीक है, हैज, इट हैज़. अब यहाँ पर रेनिंग फोर्थ फॉर्म दे रखी है, इसको क्या करूँगा मैं, पास्ट पार्टिसिपल में चेंज करूँगा, यानी कि मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म में चेंज करूँगा। तो रेन से क्या हो जाएगा, रेंड हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा चेंज हो गया, इट हैज़ रेंड, वर्षा हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ अगला देख लीजिए, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या है, नंबर फाइव। नंबर फाइव क्या है, अपने को क्या करना है, Rewrite the sentence using unless in place of if. भाई इफ़ के स्थान पर अनलेस का प्रयोग करना है। तो सिंपल सी बात है बच्चों, यहाँ पर आ, यहाँ पर हम इफ़ हटाएंगे, सॉरी हाँ इफ़ हटाएंगे और उसके स्थान पर क्या लगाएंगे, unless. Unless you run fast you can catch the train, ये आपका आंसर बन जाएगा। चलो देख लें अगला प्रश्न देखें number six, Usha runs very fast, Usha बहुत तेज़ दौड़ती है, he can win the race. भाई वह एक तरफ तो तेज़ दौड़ती है और दूसरी तरफ वह रेस जीत भी सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, कुछ नहीं करना अपने को, सेंटेंस में वेरी आया है तो वेरी के स्थान पर क्या लगाएंगे, सो लगाएंगे, ठीक है। वेरी के स्थान पर सो लगा दिया और उसके बाद में यहाँ पर दोनों सेंटेंस को दैट से जोड़ देना है, दोनों सेंटेंस को दैट से जोड़ देना है। इस प्रकार से आपका ये आंसर बन जाएगा। आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चन के आंसर अच्छी तरह से समझ में आएंगे। यदि आपको जितने भी सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आए हैं तो प्लीज़ लाइक चैनल को लाइक करें, शेयर करें और यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.